Welcome on my YouTube channel comp teria. Comp teria YouTube channel पे मैंने आपको चकबंदी विभाग और उसके बाद भू राजस्व से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियों के बारे में हमने खतौनी का विवरण आपको बताया था, खतौनी के बारे में पढ़ाया था। अब राजस्व लेखपाल के बहुत ही महत्वपूर्ण lecture में, क्योंकि comp teria यूट्यूब चैनल पर नित्य निरंतर चल रहा है, मैं आपको आगे के भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बताऊंगा। comp teria चैनल को Subscribe कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को भारी मात्रा में शेयर करें। और खसरा के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। खसरा गिरदारी राजस्व विभाग का एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें 22 खाने होते हैं। इसका उपयोग भारत में किसी भी कृषि भूमि और फसल की जानकारी के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग सजरा नामक दस्तावेज में होता है, जो गांव का निर्धारित मैप होता है। ये उस जगह के क्षेत्रफल और वहाँ की भौगोलिक परिस्थितियों को निर्धारित करता है। खसरा में मुख्य रूप से सभी क्षेत्र और उनका एरिया, नाम, उनका स्वामी और किस किसान के द्वारा वहाँ खेती की जाती है, क्या फसल उगाई जाती है, किस तरह की मिट्टी है, कौन से पेड़ उस क्षेत्र में लगे हैं, वहाँ की स्थिति और क्षेत्रफल से लेकर वहाँ के वातावरण आदि की सारी जानकारी खसरा में उपलब्ध होती है। अब हम पढ़ेंगे खेवट के बारे में। खेवट या खाता नंबर। खाता नंबर किसी भी जमीनी संपत्ति या क्षेत्र को दस्तावेजों पर निर्धारित करने के लिए प्रदान की गई एक संख्या के रूप में देखा जा सकता है। इसका उपयोग संपत्ति की जानकारी के लिए और उस क्षेत्र के मैप में उस जगह को दिखाने के लिए उपयोग में लिया जाता है। शेरशाह सूरी द्वारा सर्वप्रथम पटवारी शब्द का प्रयोग किया गया था और चौधरी चरण सिंह के काल में पटवारी का नाम बदलकर लेखपाल कर दिया गया था। अब हम पढ़ेंगे दाखिल खारिज के बारे में। सामान्य बोलचाल में कहा जाए तो दाखिल खारिज या म्यूटेशन राजस्व रिकॉर्ड में एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को किसी संपत्ति का हस्तांतरण करने की प्रक्रिया कहते हैं। दाखिल खारिज के बाद ही किसी संपत्ति के मालिक के रूप में किसी व्यक्ति का नाम रिकॉर्ड में आता है। लोक सेवाओं का अधिकार अधिनियम के तहत 18 कार्य दिवस में दाखिल खारिज करने का प्रावधान है। बैनामा के बारे में जानेंगे। बैनामा प्रॉपर्टी लेन देन में बिक्री नामा एक अहम दस्तावेज होता है जिसे कन्वेंस डीड भी कहा जाता है। कानूनी दस्तावेज होने के अलावा यह एक सबूत है कि विक्रेता ने प्रॉपर्टी खरीदार के नाम कर दी है। इससे यह भी साबित होता है कि खरीदार ही प्रॉपर्टी का अगला मालिक है। बकास्त जमींदारी उन्मूलन के पूर्व जमींदारों ने अपने पास जो जोत की जमीन रखी, खास महाल। जमींदार कुछ ऐसी जमीन रखते थे जिस पर मेला या हाट लगाया जाता था या फिर खाली रखा जाता था। इसकी बिक्री नहीं हो सकती, ये लीज पर दी जाती है। तहसील दिवस का आयोजन प्रत्येक माह के प्रथम और तृतीय मंगलवार को होता है। खसरा और खतौनी के सम्मिलित रूप को अधिकार अभिलेख कहते हैं। उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम की धारा 33 में वर्णित वार्षिक रजिस्टर और खतौनी कहते हैं। 1 जुलाई से 30 जून की अवधि को कृषि वर्ष के रूप में जाना जाता है। तहसीलदार तहसील स्तर पर राजस्व का प्रशासनिक अधिकारी होता है। तहसीलदार एक अरबी शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ राजस्व सृजन और दार का अर्थ होता है पद अर्थात। इसी तरह से तहसील स्तर पर करों की वसूली करने वाला। Kisan bahi के बारे में जानते हैं। Kisan bahi किसानों का ऐसा दस्तावेज है जो किसान की पहचान का प्रमाण है और ये सभी सरकारी विभागों के साथ ही बैंक में अभी भी मान्य है। किसान अपनी आय, अधिवास और जाति प्रमाण पत्र की जगह भी इसका इस्तेमाल कर सकता है। उत्तर प्रदेश का प्रत्येक किसान कितनी खेती योग्य ज़मीन का मालिक है और उसके पास कितना भू राजस्व है, इसके लिए वर्ष उन्नीस सौ बानवे में Kisan bahi योजना की शुरुआत की गई थी। इस प्रकार से हमने राजस्व लेखपाल के द्वितीय अध्याय को समाप्त किया। अब हम तीसरे अध्याय की तरफ चलते हैं। भारत की प्रमुख gramin vikas yojnaye। स्वतंत्रता के पहले की बात करें तो ग्रामीण भारत की मूलभूत ढांचागत सुविधा, जिसमें स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार इत्यादि प्रमुखता है, इसके सुदृढ़ करने के लिए पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से अनेक कार्यक्रम शुरू किए गए। ऐसे ही कार्यक्रम में एक सामुदायिक विकास कार्यक्रम। देश का विकास तभी संभव होगा जब गांव का विकास होगा। आज भी देश की तीन चौथाई जनसंख्या गांव में निवास करती है। ग्रामीण विकास मंत्रालय समय समय पर इसको समृद्ध बनाने के लिए योजनाओं क्रियान्वयन करता है। जैसे कि भारत विविधता और अनेकता में एकता की प्रकृति संस्कृति को स्पष्ट करता है। इसलिए आर्थिक विषमता, सामाजिक और आर्थिक सुरक्षा, बेरोजगारी और गरीबी को परस्पर एक साथ स्पष्ट करने की जरूरत है।
फिर इनसे संबंधी योजनाओं, कार्यक्रमों का अध्ययन हम कर सकते हैं कि बेरोजगारी और रोजगार सृजन कार्यक्रम के अंतर्गत, गरीबी निवारण कार्यक्रम के अंतर्गत, महिला सशक्तिकरण या महिला बाल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत, मूलभूत ढांचागत सुधार, शिक्षा, स्वास्थ्य, पेयजल, बिजली, सड़क इत्यादि की। और स्वतंत्रता के बाद जो कार्यक्रम चलाए गए इसमें कृषि संबंधी प्रमुख योजनाएं, महिला बाल विकास योजना, विभिन्न राज्यों द्वारा प्रारंभ की गई महिला बाल विकास योजना और स्वतंत्रता पूर्व स्वतंत्रता से पूर्व ग्राम विकास कार्यक्रम योजनाओं की चर्चा करें तो श्री निकेतन योजना 1920 में रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा बंगाल में प्रारंभ की गई थी और सेवा ग्राम योजना 1920 एडी में महात्मा गांधी द्वारा प्रारंभ की गई। इन्होंने ग्रामोद्योग संघ, हिंदुस्तानी तालीम संघ, all India spinners association, Kasturba Sangh आदि स्थापित किए और आर्थिक अन्न उपजाऊ अभियान अधिक से अधिक अन्न उपजे, इसके लिए 1942 एडी में राज्य सरकारों द्वारा प्रारंभ की गई अधिक अन्न उपजाऊ अभियान और पहली राष्ट्रीय स्तर की योजना मानी जाती है। इंडियन विलेज सर्विस योजना 1945 एडी में डब्ल्यू एच विगर द्वारा उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में प्रारंभ की गई थी। और आज़ादी के बाद प्रमुख ग्रामीण विकास कार्यक्रम योजनाओं को चलाया गया, जिसमें इटावा अग्रगामी योजना 1948 में प्रारंभ की गई। एल्बर्ट मेयर के नेतृत्व में इटावा के आसपास के गांवों को केंद्र बनाकर ग्रामीणों के समन्वित विकास के लिए योजना की गई, जिसमें वी एल डब्ल्यू यानी विलेज लेवल वर्कर के माध्यम से कार्य कराया गया। सामुदायिक विकास परियोजना पूर्ण से सफल बनाने के लिए उन्नीस सौ बावन एडी को पूर्व से चल रही योजना इटावा अग्रामी का प्रयोग किया गया और इसका नाम सामुदायिक विकास कार्यक्रम रखा गया। इस योजना का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण समुदाय का सर्वांगीण विकास, ग्रामीण जनों के जीवन शैली में सुधार, ग्रामीणों में जिम्मेदारियों की भावना विकसित करना। सघन कृषि जिला कार्यक्रम वर्ष 1960 में भारत सरकार द्वारा कृषि उत्पाद में वृद्धि के उद्देश्य से चलाई गई योजना के अंतर्गत आईएडीपी और आईएपी कार्यक्रम चलाए गए और प्रोजेक्ट पायलट के तौर पर वर्ष 1960-1961 में सात जिलों के संग कृषि जिला कार्यक्रम शुरू किया गया। अधिक उपज प्रजाति कार्यक्रम एच वाई वी पी उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में भारत सरकार द्वारा शुरू की गई। इसके अंतर्गत संवर्धित बीजों का प्रयोग कृषि उत्पादन के लिए किया गया। विशेषकर गेहूं, चावल की फसल के लिए कार्यक्रम के द्वारा देश में चमत्कारिक तौर पर फसल उत्पादन हुई, जिसे विलियम गार्ड ने हरित क्रांति कहा था। लघु कृषक विकास योजना वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर और त्वरित ग्रामीण जल आपूर्ति कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में भारत सरकार द्वारा पेयजल में निपटने के लिए योजना प्रारंभ की गई थी। आज का लेक्चर यहीं तक और comp teria यूट्यूब चैनल पे राजस्व लेखपाल के ऐसे ही इम्पोर्टेंट लेक्चर्स आते रहेंगे। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को शेयर करें और चैनल को Subscribe जरूर कर दें। जय माँ गंगा, हर हर महादेव।